Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं sonnet 116, Let Me Not to the Marriage of Two Minds. Sonnet 116, इस Sonnet को लिखा है English poet and playwright William Shakespeare ने। शेक्सपियर ने इस Sonnet को अराउंड 1609 पब्लिश किया। इस Sonnet की फॉर्म है इंग्लिश और शेक्सपियरियन Sonnet. Sonnet क्या है और इसकी टाइप्स कौन-कौन सी हैं, इस पर मेरी अलग से वीडियो है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप चेक कर सकते हैं। तो इस Sonnet को हम इंग्लिश और शेक्सपियरियन Sonnet का नाम देंगे, जिसके अंदर आयम्बिक पेंटामीटर को यूज किया गया है और इसके अंदर राइमिंग स्कीम है A B A B, C D C D, E F E F, G G. ये शेक्सपियरियन Sonnet की राइमिंग स्कीम है। और इस Sonnet का मेन आइडिया क्या है? It describes true love as an enduring, unbending commitment between people. कि जो मोहब्बत है वो ना खत्म होने वाली कमिटमेंट है लोगों के दरमियान। A bond so powerful that only death can reshape it. कि ये वो बॉन्ड है जो इतना पावरफुल है कि जो मौत के साथ ही खत्म हो सकता है। तो ये एक्चुअल में एक रोमांटिक पोएम है। इस Sonnet की 14 लाइंस हैं जो कि शेक्सपियरियन Sonnet की फॉर्म है। इसके अंदर 3 क्वाड्रेंट्स हैं। क्वाड्रेंट कहते हैं 4 लाइंस के एक स्टेंजा को। 3 क्वाड्रेंट्स है और एक कपलेट है। और राइमिंग स्कीम है A B A B, C D C D, E F E F, G G. ये राइमिंग स्कीम है इस Sonnet की। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट है इस Sonnet का, Let me not to the marriage of two minds admit impediments. Let me not, मैं नहीं मान सकता, टू द मैरिज शादियों को, ऑफ टू माइंड्स सच्चे दिमागों की या सच्चे दिलों की, एडमिट कि वो तस्लीम कर ले, मान ले, इम्पेडिमेंट्स रुकावटों को। तो राइटर क्या कह रहा है कि मैं ये नहीं मान सकता कि दो प्यार करने वालों के दरमियान में कोई रुकावटें आ जाएं। लव इज नॉट लव, वो प्यार प्यार नहीं है, विच ऑल्टर्स जो बदल जाए, व्हेन इट ऑल्ट्रेशन फाइंड्स जब इसके रास्ते में मुश्किलात आ जाएं। कि वो प्यार प्यार नहीं है जो मुश्किलों के साथ बदल जाए, और बेंड्स या झुक जाए, विद द रिमूवर टू रिमूव जब एक प्यार करने वाला चला जाए। मतलब ये कि प्यार बदल नहीं सकता मुश्किलों से या किसी इंसान के एब्सेंट होने से, चले जाने से। प्यार हमेशा रहता है। अब इस फर्स्ट क्वाड्रेंट का मेन आइडिया क्या है? इसका मेन आइडिया ये है कि प्यार जो है वो हमेशा के लिए रहता है, मौत तक वो रहता है। उसके दरमियान में कोई भी रुकावट आ जाए, कोई भी मुश्किल आ जाए या एक इंसान वहां से चला जाए, फिर भी प्यार खत्म नहीं होता। कोई रीजन नहीं है मोहब्बत के खत्म होने की, ये तो हमेशा के लिए है। चीजों के बदल जाने से या मुश्किलों के आने से ये खत्म नहीं हो सकता। उसके बाद है सेकंड क्वाड्रेंट, Oh no, it is an ever fixed mark. नहीं, ये एक हमेशा के लिए फिक्स हुए धब्बे की तरह है, निशान की तरह है। दैट लुक्स ऑन टेम्पेस्ट, जो देखता है तूफानों की तरफ, एंड इज नेवर शेकन, और जिसे कोई हिला नहीं सकता। कि ये वो निशान है जो तूफानों के अंदर भी खड़ा रहता है, उसे कोई हिला नहीं सकता। इट इज द स्टार, ये उस सितारे की तरह है। To every wandering bark, wandering कहते हैं इधर उधर भटकते हुए, बार्क कहते हैं ऊंची आवाज को, लेकिन यहाँ पर कहेंगे बहरी जहाज को। तो ये उस भटकते हुए बहरी जहाज की तरह है जो कि सितारों की तरफ देखता है और रास्ता देखता है, रास्ते का अंदाजा लगाता है। हुज वर्थ इज अननोन, जिसकी कीमत का अंदाजा नहीं है। Although his height be taken, लेकिन उसकी ऊंचाई का अंदाजा लगाया जा सकता है। मतलब ये कि सितारों को रात की तारीकी में जो बहरी जहाज हैं वो सितारों को देखकर अपनी जगह का अंदाजा लगाते हैं, उन्हें पता चलता है सितारों की तरफ देखकर कि वो किस जगह पर हैं। तो इस सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर राइटर क्या कह रहा है कि मोहब्बत उस निशान की तरह है जो अपनी जगह पर फिक्स्ड होता है, वो किसी तूफान के साथ बदल नहीं सकता। ये उस सितारे की तरह है जो कि बहरी जहाजों को जो भटक रहे होते हैं उनको रास्ता दिखाते हैं, उनको उसकी कीमत का अंदाजा होता है और वो उसकी हाइट भी नाप सकते हैं। तो मोहब्बत भी उसी की तरह है, उस फिक्स्ड मार्क की तरह जो किसी भी तूफान से हिल नहीं सकता, कोई भी तब्दीली आ जाए तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके बाद है third quatrain, love is not time's fool. मोहब्बत एक ऐसी चीज है जिसको वक्त बेवकूफ नहीं बना सकता। Though rosy lips and cheeks, अगरचे जो सुर्ख होंठ हैं और जो गाले हैं, within his bending sickle's compass, इसके झुकते हुए सिकल कहते हैं दरांती को, सिकल्स कंपास कम, कि जो वक्त के जो बाजू हैं वो दरांती की तरह आते हैं और खूबसूरती को खत्म कर देते हैं, लेकिन प्यार उसके साथ भी खत्म नहीं होता। Love alters not with his brief hours and weeks, मोहब्बत जो है वो नहीं बदलती वक्त के घंटों या हफ्तों के साथ। But bears it out even to the edge of doom, बल्कि ये तो बरकरार रहती है, हमेशा के लिए रहती है, कयामत तक। डोम कहते हैं कयामत को, कि कयामत तक या मौत तक मोहब्बत जिंदा रहती है, इसको किसी चीज का मोहताज नहीं होना पड़ता। इस थर्ड क्वाड्रेंट का मेन आइडिया क्या है कि जो मोहब्बत है वो वक्त के साथ खत्म नहीं हो सकती। वक्त के जो बाजू है वो दरांती की तरह इंसान की खूबसूरती को जरूर खत्म कर देते हैं, लेकिन उसके साथ मोहब्बत खत्म नहीं होती। मोहब्बत का खात्मा कब होता है? जब मौत आती है, जब कयामत आती है। उससे पहले कोई भी चीज मोहब्बत को खत्म नहीं कर सकती। और लास्ट कपलेट है, If this be error, अगर जो मैं कह रहा हूं वो गलत हो, एंड अपॉन मी प्रूव्ड, और इसको मुझ पे साबित भी कर दो, आई नेवर रिट, तो मैंने कभी नहीं लिखा, ये मान लो, nor no man ever loved, और ना ही कभी किसी ने मोहब्बत की। तो राइटर क्या कह रहा है इस लास्ट कपलेट में कि अगर तुम ये मान लो कि जो मैं कह रहा हूं वो गलत है और तुम मुझ पे इसे साबित भी कर दो, तो फिर ये मानो कि मैंने ना कभी लिखा और ना ही कभी किसी इंसान ने मोहब्बत की। ये है Sonnet 116। अगर इस Sonnet को हम क्रिटिकली एनालाइज करें तो ये Sonnet मोहब्बत के बारे में है। ये एक रोमांटिक Sonnet है जिसके अंदर क्या बयान किया गया है कि प्यार जो है वो हमेशा रहता है, उसकी रास्ते में कोई रुकावटें आए तब भी वो ख़त्म नहीं होता। ये उस मार्क की तरह है, उस निशान की तरह है जो अपनी जगह पर कायम रहता है। उसके रास्ते में आने वाले हर तूफान से उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये वक्त के बदलने से बदलता नहीं है, चाहे वक्त के साथ खूबसूरती ख़त्म भी हो जाए तब भी जो मोहब्बत है वो ख़त्म नहीं हो सकती। ये हमेशा के लिए रहती है और मोहब्बत मौत के साथ ख़त्म होती है, क़यामत के साथ ख़त्म होती है, उससे पहले इसका इख्तिताम नहीं है। मोहब्बत हमेशा रहती है। जो भी इंसान मोहब्बत करता है उसके वो बदलने से, उसके रास्ते में मुश्किलें आने से या रुकावटें आने से उसे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। वो प्यार प्यार नहीं है जो कि वक्त के साथ बदल जाए, रुकावटों के साथ बदल जाए, मुश्किलों के साथ बदल जाए। प्यार तो हमेशा के लिए रहता है। और राइटर क्या कह रहा है कि अगर मैं जो कह रहा हूं वो गलत हो और आप इसको साबित भी कर दें तो फिर ये मान लो कि मैंने कोई पोएम नहीं लिखी और ना ही कभी किसी इंसान ने मोहब्बत की। तो ये प्यार के बारे में है जिसमें राइटर डिफरेंट लिटरेरी डिवाइसेस को यूज करते हुए मोहब्बत का मुआजना कर रहा है कि किस तरह से मोहब्बत हमेशा के लिए रहती है, ये कभी ख़त्म नहीं होती। तो ये है Sonnet 116। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।